नमस्कार हिंडी मेडी सेरकल के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों स्वाद को बेहतर बनाने के लिए हमारे भोजन में मसाले डाले जाते हैं भारतिये अपने मसालों से प्यार करते हैं आपको हर राज्य में अलग-अलग तरह के मसाले डार खाने देखने को मिल जाएंगे जिन्हें हर किसी का बनाने का अपना अलग तरीका होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि अत्यधिक मसाले डार भोजन पेट की कई समस्याओं का कारण बच सकता है मसालेदार भोजन का अधिक सेवन पेट के विभिन बिमारियों का कारण हो सकता है इन समस्याओं के पीछे मुख्य कारण मसालेदार भोजन में उच अमलिय सामकरी के उपस्थिती है हाला कि मसाले बहुत सारे विटामिन और पोशक्तत परदान करते हैं जो की परचूर मात्रा में मौजूद होते हैं लेकिन अधिक मात्रा में इसका सेवन हमारी शरीर पर बुरा परभाब डाल सकता है भूख कम लगना मसाले दार भोजन का मध्य मात्रा में सेवन करना ठीक है आप सब्ताह में दो-तीन बार खा सकते हैं लेकिन रोजाना इसका सेवन आपके शरीर पर बुरा परभाब डाल सकता है यदि आप अधिक मसालेदार भोजन खाते हैं तो आपको भूख में कमी की अनभव हो सकती है गैस्ट्रिक अलसर मसालेदार भोजन सम्विधन शील, म्यूकोसूल, अस्तर या छोटी आत में अलसर का कारण बन सकता है इसे पेट में दर्द, मतली, उल्टी और वजन कम होता है पेट में जलन, अधिक तीखा खाना खाने से पेट में जलन की शिकायत हो जाती है जिससे आपको बेचैनी हो सकती है मसालेदार भोजन अधिक देर रात में नहीं करना चाहिए यदि आप मसालेदार भोजन के कारण पाचन संबंधी समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो तुरंत बाहर का खाना छोड़ दे अपने पेट को नुकसान पहुचाने से बचाने के लिए मसालेदार खात बदार्थों का सेवन कम से कम करें आपको हमारे यह वीडियो कैसा लगा कमेंट कर जरूर बताएं और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यबाद